भाजपा के राष्टी अध्यक्ष अमी शाह के बेटे जैशा की उपर लगे धांदली के आरोप में अब देश के हर राज्य की कॉंग्रिस पार्टी ने भाजपा की खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। इस मामले में अज अमरी सर में पंजाब के वितमंतरी मनप्री सिंग बादल ने प्रेस वारता करके जम कर निशाना साधा और साथी इस कंपनी के कुछ समय में हुए 16,000 गुना के फैदे को सही करार दिया। वहीं उनका कहना है कि जो इलजाम अमी शाह के बेटे के उपर लगे जिससे की सच सामने आसर के साथ ही उनका कहना है कि इस गोटाले में मध्यम परदेश की सरकार भी उतनी ही जिम्मेदार है क्योंकि उन्होंने एक नई कंपनी को इस तरह से टेंडर देना गलत है और साथी इस मामले में कॉंग्रेस के परधान मंत्री मोदी से जवाब भी मां पर हैं साथी भाजपा के बड़े नेता के उपर ऐसे जाम लग रहे हैं तो उनको जवाब देना चाहिए और जांच की इस मामले में करवाएं साथी सता बदलते ही जै अमिशाह की तकदीर बदलती साथी उसे कंपनी की जो घाटे में थी वह अचानक मुनाफे में कैसे आ ग हुए हैं जो कि कहीं न कहीं कंपनी को फैदे पहुचाने के लिए आगे आए हैं अमरी सर से धरम वीर्वी लाली की रिपोर्ट आजाद टीवी नियूज मैंनु लगदा है कि सारी मोदी जी पिछले साथे तिन साल तो एही कहन दे आया है कि क्रोनी कैपिटलिजम नहीं होनी चाहिए दी ये नो असी साफ ते शफाफ सरकार चला रहे हैं बट जे प्रेजिडेंट आफ बीजेपी और उना दे बेटे ते एनने संगीन इलजाम लग रहे है ताँ I think the Prime Minister or the President of BJP must answer. There is a lot to answer for. And a Congress दा जड़ा व्यूपॉइंट है कि ए दी जाच जड़ी है हलां कि ऐस वडे CBI दी जाच या एडी दी जाच है ओ कीनू investigate कर दे किनू नहीं कर दे किनना दे orders दे कर दे है but I feel ki and the Congress party feels ki there must be answers and this is something very serious and it goes to the very top of the BJP political brass and we would need answers for that. Thank you very much. This is what the President.